hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑलवेज Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दिया करिए और कमेंट करके बताया करिए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए, ठीक है। तो आज है 9 अगस्त, ठीक, और 9 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं इस वीडियो में डिस्कस किए गए हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग जो है अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है, दिल्ली की किस मशहूर लेखिका एवं सामाजिक कार्यकर्ता का तिरसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो वो हैं सादिया देहलवी। सादिया देहलवी जी का जो है निधन हुआ है तिरसठ वर्ष की उम्र में। ये एक मशहूर लेखिका और सामाजिक कार्यकर्ता भी थी, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक आरबीआई ने किस योजना के तहत बिना इंटरनेट के दो सौ रुपये तक ट्रांजैक्शन की सुविधा शुरू की है? तो वो है पायलट योजना। पायलट योजना के तहत जो है दो सौ रुपये ट्रांजैक्शन आप कर सकेंगे बिना इंटरनेट के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त करने के एक वर्ष बाद किस देश ने न्यूयॉर्क स्थित संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जम्मू कश्मीर की स्थिति का मुद्दा उठाया? तो वो है चीन, ठीक है। चीन ने ये जो है मुद्दा उठाया है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने लोक शिकायतों के पूर्वानुमान विश्लेषण हेतु रक्षा मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो वो है आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर ने ये जो है हस्ताक्षर किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने परिवार पहचान पत्र पीपीपी योजना शुरू किया है? तो वो है हरियाणा सरकार। हरियाणा सरकार ने राज्य में परिवार पहचान पत्र योजना की शुरुआत की है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहली किसान रेल किन दो शहरों के बीच चलेगी? पहली किसान रेल किन दो शहरों के बीच चलेगी? तो वो है देवलाली से दानापुर, ठीक। देवलाली से दानापुर के लिए ये जो है दो रेल, दो शहरों के बीच ये रेल जो है किसान रेल चलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जम्मू कश्मीर के किस पूर्व उप राज्यपाल को हाल ही में भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी नियुक्त किया गया है? तो वो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक। गिरीश चंद्र मुर्मू जी को ये जो है भारत सरकार का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया गया है, जिसे सीएजी भी कहते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति के रेपो दर कितने प्रतिशत बनाए रखने का सर्वसम्मति से फैसला लिया गया? तो वह है चार प्रतिशत। ठीक है, चार प्रतिशत जो है ये सर्वसम्मति से फैसला लिया गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने तेंदूपत्ता संग्राहक सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत की है? तो वो है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार ने ये शुरुआत की है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सार्वजनिक क्षेत्र के किस बैंक ने लघु अवधि की कोरोना कवच बीमा पॉलिसी की बिक्री के लिए तीन बीमा कंपनियों से समझौता किया है? तो वो है केनरा बैंक। ठीक, केनरा बैंक तीन बैंकों से समझौता किया है सार्वजनिक क्षेत्र के लघु अवधि की कोरोना कवच बीमा पॉलिसी की बिक्री के लिए तीन बीमा कंपनियों से केनरा बैंक ने समझौता किया है। ठीक, यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.